Shriman Narayan jyotish sansthan में आपका स्वागत है। आज हम आपके लेकर आए हैं कर्क राशि वालों के लिए नवंबर 2021 में कैसा रहेगा ग्रहों की स्थिति, क्या होंगे उसके फल और क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कौन सी तारीखें आपके लिए शुभ हैं और मुख्य कौन से व्रत अथवा त्यौहार आएंगे। अंत तक वीडियो बने रहिए और पूरा देखिए। हम आपको बताते हैं ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी। इस महीने 2 नवंबर को धन त्रयोदशी, 4 नवंबर को दीपावली, 5 नवंबर को अन्नकूट गोवर्धन पूजा, 6 नवंबर को भैया द्विज विश्वकर्मा पूजन और 15 नवंबर को तुलसी विवाह, हरि प्रबोधिनी एकादशी का व्रत और 19 नवंबर को कार्तिक की पूर्णिमा, गुरु नानक जयंती और खंडग्रास चंद्र ग्रहण लगेगा, जो कि भारत के कुछ सुदूर पूर्वी देशों में दिखाई देगा। वो जानने के लिए ग्रहण के बारे में आप हमारे प्लेलिस्ट में जा करके पूरी वीडियो आप देख सकते हैं। 2021 में कितने ग्रहण पड़ेंगे, उसमें समय क्या होगा, सब कुछ वहाँ बताया गया है। अब हम आपको बताते हैं कि कर्क राशि वालों के लिए कौन सी शुभ तारीखें होगी पूरे महीने, जो आपको कोई अच्छा कार्य करें तो सफलता मिले। कर्क राशि वालों के लिए 6, 8, 14, 15, 17, 18 और 27 नवंबर ये आपके लिए बहुत शुभ है। इस तारीखों को कोई भी कार्य, बड़ा कार्य करते हैं तो सफलता मिलेगी। अब बताते हैं ग्रहों की स्थिति क्या होगा और क्या होंगे उसके फल। कर्क राशि के चतुर्थ स्थान पर ही, यानी सुख स्थान पर ही सूर्य, मंगल और बुध बैठे हुए। बुध आदित्य योग बना रहे हैं, जो कि आपको अनेक प्रकार से सुख सुविधा मिलेगा, प्रॉपर्टी का लाभ होगा। अगर कोई लग्जरी यानी गाड़ियाँ इत्यादि लेना चाहते हैं तो आप सफल होंगे। अगर आप विदेश यात्रा जाना चाहते हैं तो यह महीना आपके लिए बहुत ही शुभ है, आप जा सकते हैं, सफलता मिलेगा। कोई नया नौकरी ज्वाइनिंग करना, आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सफलता मिलने की पूरी संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो भी यह महीना अच्छा है। कोई नया बिजनेस नौकरी ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी यह महीना अच्छा है। बस थोड़ा सा जल्दीबाजी न करें तो अच्छा रहेगा। इस महीने में शनि की क्या पोजीशन रहेगी आपके लिए? शनि इस महीने में आपके सप्तम में विराजमान है। पत्नी से कभी अनबन की भी संभावना बन सकती है, लेकिन अगर दाम्पत्य जीवन फिर भी अच्छा रहेगा। विवाह नहीं हुआ है तो होने की बातचीत चल सकते हैं, प्रेम विवाह चल रहा है तो उसमें भी सफलता मिलेगा। और बृहस्पति भी साथ ही बैठे हुए हैं सप्तम में, जिसकी दृष्टि लाभ पे है। आपको रुके हुए कार्यों में सफलता, लाभ होगा, लाभ निरंतर होता रहेगा, आपको पैसे से दिक्कत नहीं आएगी। और बृहस्पति की नौवीं दृष्टि आपके पराक्रम पे है। अब पराक्रम से किए हुए कार्यों में सफलता, भाई से सुख मिलेगा और मित्रों से लाभ होगा। सातवीं दृष्टि लग्न पर होने की वजह से और मन प्रसन्न रहेगा, पूरा महीना मन प्रसन्न रहेगा। शुभ कार्य करने के अवसर मिलेंगे, यात्रा करने के अवसर मिलेंगे और कुछ निरर्थक धन खर्च हो सकता है। राहु इस महीने आपके लाभ स्थान पर है, अचानक लाभ होगा आपको। रुके हुए कार्यों में सफलता मिलेगा। राजनीतिक क्षेत्र में भी आपको सफलता मिल सकता है। अगर राजनीति इत्यादि करते हैं तो उसमें भी आपको लाभ होगा।
कोई बड़ी परीक्षा दे रहे हैं तो अचानक आपको लाभ हो सकता है, लेकिन कभी-कभी आपको पेट की भी दिक्कत आ सकती है। शुक्र खष्टम में है, आपको थोड़ा सा स्त्रियों से विशेष रूप से बचना चाहिए, पर स्त्रियों से बचें और बड़ी सावधानी बरतें तो ज़्यादा अच्छा होगा। विदेश यात्राओं, लग्जरी सुविधाओं के भी योग बन रहे हैं। हम आपको बताते हैं इस महीने में मुख्य रूप से व्यवसाय कैसा रहेगा आपका पूरा महीना ओवरऑल। ज़्यादातर आपका अच्छा रहेगा, सफलता मिलेगी, मन प्रसन्न रहेगा और खुश रहेंगे। व्यवसाय भी बहुत अच्छा रहेगा इस महीने में, सफलता मिलेगी, नौकरी में उन्नति होगी। दाम्पत्य जीवन भी बहुत अच्छा आपका रहेगा और पति पत्नी से प्रेम बना रहेगा। पत्नी को थोड़ी सी शारीरिक पीड़ा हो सकती है। विद्या अगर आप परीक्षा इत्यादि दे रहे हैं तो आपको थोड़ी सी दिक्कत रोड़ा आ सकती है, उसके बाद सफलता मिलेगा। पेट का थोड़ा सा ध्यान रखें। उपाय क्या करें ऐसे में आपको दुर्गा जी की आराधना करना चाहिए। प्रतिदिन दुर्गा सप्तशती का या दुर्गा कवच का पाठ करें और शंकर जी को जल चढ़ाएं। सोमवार को सफ़ेद चीज का दान करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको मोती भी धारण करना चाहिए और सात्विक रहें, नॉनवेज, मांस, मदिरा इत्यादि का सेवन न करें। कोई वृक्ष लगाएं और जल संबंधी चीज़ों का दान करना चाहिए तो बहुत अच्छा रहेगा। और माता पिता का सेवन करें। हम आशा करते हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया है तो कर लीजिए। और इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। Shriman Narayan.